हेलो स्थो आप सभी सब बात करेंगे हापर हैपेस मायंड के बारे में इस कमपनी के अंदर दो इंपोर्टन अपडेट वाले न्यूज आचुके उसे रिलेटेड डिसकस करेंगे जो आपको यहापर काफी जबरदस तरीके से इस कमपनी के बिजनस स्ट्रक्चर पर इंपक करते वे नजर आएंगे जो अपडेट है उनका असर आपको जरूर स्टॉक प्राइस पर देखने को मिलेगा एंड कमपनी के बिजनस पर भी देखिए हैपएस माइंड वन आप दे बेस्ट कमपनी सावित होगी आने वाले समय में क्योंकि इसके जो अभी यहापर जो डिसीजन के पूरे आप यहापर वे देखेंगे मिन्स वो कौन से यहापर एक रास्ते पर चल रही कमपनी आप देखेंगे तो आपको नजर आएगा कि यह कमपनी हर वक्त अपने आप में डेवलप्मेंट लाने के लिए और खुद के बिजनेस को एक अच्छी अच्चुमेंट करकर दिलाने के लिए ही कोशिश कर रही है आप यहापर निवेश किये हो तो आपको यहापर जरूर यहापर बेनिफिट मिलने वाला है और इस कमपनी में आपका निवेश काफी लंबे समय तक रहना चाहिए है ऐसा क्यों मैं आपको बता था उसके पीछे काफी बड़ा रीजन है देखिए आज यहापर आप IT सेक्टर देखेंगे तो सबसे तेजी से ग्रो करने वाला सेक्टर है और उसके अंदर आपका भी नियूस पेपर में देखेंगे आर्टिकल बहुत से छफ़े है उसके अंदर बताया गया है कि IT के अंदर सबसे ज़्यादा जॉब अभी इस बार बलतो यह अभी करन्ट सिचुएशन में यहाँ पर क्रेट हो चुके है और सबसे अधर लोगों को जो रोजगार मिला है वो IT सेक्टर से तो आप समझ सकते रोजगार कहाँ पर मिलता जहाँ पर डिमांड है और इसी से यह ग्रोथेबल सेक्टर है एंड इंडिया का यहाँ पर IT हब बनना काफी जबरदस तरीके से यह बेनिफिट देने वाला साबित होगा और हैपेस माइंड एक ऐसे परिशन के पास है जो काफी सालों का एक्सपिरिंस रखता है जो अपनी बिजनेस सेक्टर में मिन्स यहाँ पर अशोक शोटा जो एक कंपनी को यहाँ पर रन करते हैं आपको यह तो ज़रूर पता होगा तो देखें न्यूज और बाद में से आप डिसिजन ले सकते हैं एक अपडेट है देखें हैपेस माइंड टेकनलोजी लिमिटेड अनौन्स दे एकस्पंशन अप इट्स नौईडा फैसिलिटी जो हैपेस माइंड कंपनी के नौईडा की यहाँ पर फैसिलिटी जो भी यहाँ पर जो उनके पूरा वहाँ पर ओफिस वगिरा रहेगा यहाँ फैसिलिटी या सर्विसेज प्रोइट करते हैं वो पूरा यहाँ पर जो उनका कैपिसिटी है वो बढ़ाने के लिए यहाँ पर एकस्पंशन करने के लिए पूरा खर्चा करने के लिए वो तयार है और बिजनेस को एक next लेवल पर लिजाने के लिए है यह पूरा कोशिश कर रहे है एंड इसके साथ आप यहाँ पर काफी निवेशक ऐसा कहेंगे कि सर इस कमपनी में काफी समय हो गया रिटन तो कुछ मिला नहीं पिछले छे मैने से यह स्टॉक कोई उतना खास परफरमस करकर भी नहीं दिखाया और ना पिछले एक साल से बड़ा कोई रिटन मिला है दोस्तो रिटन आपको इसमें मिलेंगे जरूर थोड़ा आप समय को समझेंगे तो आपको अंडरस्टेंडिंग होगा यह काफी समय से स्टॉक एक अच्चुमेंट करने के और ग्रोध करने कोशिश में है बट मार्केट का प्रेशर भी यहाँ पर और इंडेक्स भी आप देखेंगे तो IT इंडेक्स मेटल इंडेक्स करेक्शन में थोड़ा ज़्यादा रहे है तो उसका इंपेक्ट भी हमें देखने को मिल रहा है और ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर आप देखेंगे तो एक company uptrend momentum में काफी अच्छी तरीके से कोशिश करती है और इसमें इतनी तो ability की आगे जाकर perform करकर दिखा है अभी जो और एक news announce की है company तरब से मैं आपको भी बताता हूँ आप उसको भी देखेंगे आज यहाँ पर जैसे के 16 September 2022 को देखेंगे तो नजर आएगा आपको कि इसमें 42% यहाँ पर quantities उठाए गए यह client तरब से 1,48,000 shares हैपेस माइन के खरीद कर निवेशक नहीं रखे है और आज जो अपडेट आया है प्रेस रिलीज की गए उसके बारे में आपको बताता हूँ आप पढ़ सकते यह 16 September और यह पूरी details हैपेस माइन टेक्नलोजी लिमेटेड हैज इनफर्म दे एक चिंग अबाउट प्रेस रिलीज डेट 16 September 2022 टाइटल हैपेस माइन टेक्नलोजी डिपलोईस सोलर प्लांट एड़ बैंगलूरू जो यहाँ पर इनका पूरा सेट अप है देखे बिजनस का जो भी आफिसेस होते है जो भी हाँ पर वर्क चलता है तो इनको electricity के आपको पता है जरूत होती है तो यह पूरा अभी structure कैसा हो रहा है देखे है हर किसी company के अंदर आप देखेंगे तो वो जो भी electricity other source जाती थी उसकी dependency कम कर रहे है और खुद का ही solar plate वगेरा लगा कर एक plant बना कर जो open place available इनके पास office के एरिया में वगेरा उसको use करकर electricity generate कर रहे है कम से कम 20, 50, 30% dependency कम करने के लिए तयार है जो electricity ये use करते है दूसरे तरफ से तो आप समझ सकते कि ये कितना अच्छा benefit रहेगा क्यों है पेस मैंड ने solar plant अपना start कर लिया तो इनको यहाँ पर काफी जबरदस तरीके से benefit मिलेंगे क्योंकि इनका जो पूरा expenses है वो कम होगा और आप जानते है कि electricity से कितना सारा यहाँ पर जो भी इनको benefit होगा वो new development के ल solar plant इन्होंने start किया तो क्या होगा वो सालों साल यूज होगा एक तो जो यहाँ पर expenses हुआ है solar plant बिठाने के लिए वो automatically paid up हो जाएगा इतना यहाँ पर यूज यह कर लेंगे और benefit बहुत अच्छे से रहेंगे बहुत ही अच्छे plan है और इसमें ability भी company में strong है कि आगे जाकर आपको growth करकर दिखाए आप official तो news देखी चुके होंगे साथी यहाँ पर business standard यहाँ पर इस article में बताते है कि happiest mind deployed solar plant at its Bangalore campus में तो इसका benefit आप जानते होंगे कितना अच्छी तरीके सरेगा और मुझे लगता ही कि आप समझ रहे है कि company में कितनी अच्छी और जबरदस news आ रह रोज रोज शेर भागता नहीं कितना भी आच्छा लेने दो आप शेर कितना ही fundamental रहने दो उसके अंदर कितने भी analysis कहने दो कि खरीदो बेचो खरीदो कुछ भी बोलने दो बट वो कभी भी ऐसा कभी तेजी में या कभी गिरावट में ऐसा भागेगा ऐसा कभी नहीं होगा